हेलो दोस्तों, Notify Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP Scholarship 2023-24 के बारे में। फ्रेंड, आप लोग को द्वारा बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि क्या सर करेक्शन पोर्टल ओपन किया गया है या फिर नहीं ओपन किया गया है। अगर ओपन किया गया है तो किन छात्रों के लिए ओपन किया गया है। जब हम अपने फॉर्म में यहाँ पे लॉगिन करने के लिए जा रहे हैं तो वहाँ पे इनवैलिड रजिस्ट्रेशन नंबर वाला एरर आ रहा है, तो इसका सोल्यूशन क्या है, क्यों आ रहा है और किन छात्रों के लिए आ रहा है, इसके बारे में आपको हम बताने वाले हैं। और सेकेंड इंस्टॉलमेंट का पैसा क्या यहाँ पे एस सी और एस टी वाले छात्रों के लिए डिस्ट्रीब्यूट होना स्टार्ट हो चुका है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन वीडियो में आपको मिल जाएगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, अगर आप लोग नए होंगे या फिर मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड, बहुत सारे कैंडिडेट जो है यहाँ पे लगातार क्वेश्चन पूछ रहे थे, क्या सर करेक्शन पोर्टल ओपन हुआ या फिर नहीं हुआ है। तो आप लोग जो है होम स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे यहाँ पे करेक्शन पोर्टल जो है ओपन किया गया है। आप लोग के पहले क्वेश्चन का आंसर यही है कि करेक्शन पोर्टल ओपन हुआ है या फिर नहीं ओपन हुआ है। तो यहाँ पे करेक्शन पोर्टल जो है गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे ओपन कर दिया गया, ठीक है ना। और आप लोग जो है होम स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे यहाँ पे अनुमोदित वार्षिक नॉन रिफंडेबल अनिवार्य शुल्क, यहाँ पे गत वर्ष का परीक्षा फल, गत वर्ष का परीक्षा प्रणाली, गत वर्ष की परीक्षा प्रणाली यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, गत वर्ष का प्राप्तांक, गत वर्ष का प्रतिशत, मतलब यहाँ पे ये सब कुछ जो है फिल करने का ऑप्शन आ रहा है। नीचे आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे यहाँ पे सबमिट वाला ऑप्शन आ रहा है। इसके पहले क्या हो रहा था, करेक्शन पोर्टल तो ओपन हो जा रहा था, बट यहाँ पे जो है मतलब भरने के लिए जैसे कि गत वर्ष का प्राप्तांक है यहाँ पे एंटर करने के लिए ऑप्शन नहीं आ रहा था, ठीक है ना। बट इसको जो है यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है और जितने भी कैंडिडेट हैं यहाँ पे अपने फॉर्म में करेक्शन करने की सोच रहे थे, आप सभी मतलब कैंडिडेट जो है अपने फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं। यहाँ पे जो इशू आ रहा था, यहाँ पे जो आपका मार्क है, जो यहाँ पे परसेंटेज है, यहाँ पे फिल नहीं हो रहा था, ये सारा फिल होना स्टार्ट हो चुका है। तो आप सभी कैंडिडेट जो है अपने फॉर्म में अपना पूरा का पूरा रिजल्ट यहाँ पे फिल करके अपने फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड, यहाँ पे आप लोग जो है देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ कि शिक्षण संस्था में दम, मतलब जमा करने हेतु, ठीक है ना। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि संदेहास्पद डेटा को संशोधित करने के उपरांत, और यहाँ पे आप लोग जो है छाप तारीख देख पाएंगे अट्ठारह सात दो हजार चौबीस, यानी कि यहाँ पे जो मैंने आपको दिखाया है यहाँ पे जो फाइनल सबमिट हुआ है अट्ठारह जुलाई दो हजार चौबीस को एक कैंडिडेट है जिन्होंने अपने फॉर्म में संशोधन करके यहाँ पे फाइनल सबमिट किया है और अपना हार्ड कॉपी जो है यहाँ पे निकाला, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैंने आपको दो प्रूफ दिखाया, पहला तो यहाँ पे संशोधन जिसमें हो रहा था और सेकंड जो है जहां पे फाइनल सबमिट हुआ, ठीक है ना। इस बात को देख के आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि करेक्शन विंडो ओपन भी हो गया है, करेक्शन भी हो रहा है और फाइनल सबमिट भी हो रहा है, ठीक है। बट फ्रेंड, बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कमेंट करें कि सर जब हम अपने फॉर्म में यहाँ पे लॉगिन करने के लिए जा रहे हैं तो यहाँ पे इनवैलिड रजिस्ट्रेशन नंबर और not valid registration number for the season try again later ये वाला एरर देखने को मिल रहा है, ठीक है ना। अब ये क्यों आ रहा है, किन छात्रों में आ रहा है, इसका सोल्यूशन क्या होने वाला है। देखिए, सबसे पहले आपको जो है अपने फॉर्म को स्टेप बाय स्टेप सही तरीके से लॉगिन करना होगा। लॉगिन कैसे करना है इसके पहले मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रख दिया है, तो आप उस वीडियो के जाके देख सकते हैं कैसे आपको अपने फॉर्म में लॉगिन करना है, ठीक है ना। तो आप उस वीडियो को देखिएगा और इस वाले होम पेज पे आइएगा। अब देखिए, मैं आपको यहाँ पे बता दूं, अगर आप लोग जो है यहाँ पे ओबीसी कास्ट के कैंडिडेट है, ठीक है ना, अगर आप लोग जो है जनरल मतलब कैंडिडेट है, अगर आप लोग जो है यहाँ पे माइनॉरिटी कास्ट के कैंडिडेट हैं, तो ही आप सभी छात्रों के लिए करेक्शन पोर्टल ओपन किया गया, ठीक है ना। और यहाँ पे ओबीसी जनरल माइनॉरिटी वाले छात्रों में ओनली जो है अगर आप लोग बीटीसी कोर्स कर रहे होंगे, बीटीसी कोर्स में अपना एडमिशन कराए होंगे, तो आप लोग के लिए यहाँ पे करेक्शन पोर्टल ओपन हो रहा है। या तो आप लोग जो है पैरामेडिकल कोर्स के किसी भी यहाँ पे कोर्स में एडमिशन कराए होंगे तो आप सभी छात्रों के लिए यहाँ पे करेक्शन विंडो ओपन हो रहा है। इसके अलावा फ्रेंड अगर आप लोग आईटीआई होंगे, पॉलिटेक्निक होंगे, बीएड होंगे, बीटेक होंगे, एमए, एमएससी, एमकॉम, मतलब अगर ये सब कोर्स आप लोग एडमिशन कराओगे तो उस कंडीशन में आप लोग के लिए करेक्शन विंडो ओपन नहीं किया गया है। जैसा कि फ्रेंड पहले गवर्नमेंट के माध्यम से बताया गया था कि यहाँ पे सभी छात्रों के लिए करेक्शन पोर्टल ओपन किया जाएगा, बट मतलब गवर्नमेंट के द्वारा बहुत ही बड़ा यहाँ पे धोखा दिया गया है छात्रों के द्वारा और मतलब छात्रों के लिए। अब फ्रेंड बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके करंट स्टेटस में जो है यहाँ पे ब्लॉक्ड शो कर रहा था, ठीक है ना। बहुत सारे कैंडिडेट अभी भी ऐसे हैं, कुछ ना कुछ उनके करंट स्टेटस में सस्पेक्ट शो कर रहा था। ये लोग उम्मीद बना के रखे थे कि जब यहाँ पे करेक्शन विंडो ओपन किया जाएगा तो हम लोग जो है अपने फॉर्म में करेक्शन करेंगे। जैसा कि गवर्नमेंट के द्वारा मतलब जो समाज कल्याण मंत्री हैं असीम अरुण जी के द्वारा, उनके द्वारा भी यहाँ पे ट्विटर पर ट्वीट किया गया था कि जितने भी कैंडिडेट होंगे ओबीसी जनरल माइनॉरिटी वाले छात्र के लिए यहाँ पे करेक्शन विंडो ओपन किया जाएगा, वे सभी छात्र जो है अपने फॉर्म में जो भी त्रुटियां रहेंगी उसको सही कर पाएंगे। बट यहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा बहुत ही बड़ा यहाँ पे धोखा दिया गया है और छात्रों का यहाँ पे मतलब करेक्शन पोर्टल ओपन ही नहीं हो रहा, ठीक है ना। ओनली बीटीसी और पैरामेडिकल वाले कोर्स का ही यहाँ पे ओपन हो रहा है। और मैं फ्रेंड आपको एक और सच्चाई यहाँ पे बता दूं, अगर यहाँ पे बहुत सारे बीटीसी और पैरामेडिकल कोर्स के कैंडिडेट हैं, बहुत सारे कैंडिडेट तो ऐसे हैं जिनका करेक्शन पोर्टल भी नहीं ओपन हो रहा है बीटीसी और पैरामेडिकल कोर्स के होते हुए भी, ठीक है ना। अगर आप लोग जो है कमेंट सेक्शन में आएंगे ना तो बहुत सारे कैंडिडेट भी ये कमेंट करने वाले हैं कि सर हम बीटीसी कोर्स कर रहे हैं, हमारा तो यहाँ पे पोर्टल ही ओपन नहीं हो रहा है। कोई कह रहा है कि सर हम यहाँ पे पैरामेडिकल कोर्स से मतलब पैरामेडिकल का कोर्स यहाँ पे कर रहे हैं, बट हमारा भी यहाँ पे करेक्शन विंडो ओपन नहीं कर रहा, हमारे भी यहाँ पे इनवैलिड रजिस्टर नंबर आ रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए अगर आप लोग बीटीसी या फिर पैरामेडिकल कोर्स के कैंडिडेट हैं तो अगर आपका यहाँ पे करेक्शन पोर्टल ओपन नहीं हो रहा तो मैं आप लोगों से यही कहूंगा कि आप लोग जो है अपने नजदीकी समाज कल्याण ऑफिस जाइए और वहां से अपना कंप्लेन दर्ज कराइए, ठीक है ना। अगर आप लोग जो है एक्टिव नहीं रहेंगे तो समाज मतलब जो गवर्नमेंट है आपको पैसा नहीं देगी और जितना भी बजट रहेगा ये हड़प लेगी, ठीक है ना। तो जितने भी कैंडिडेट है, ठीक है ना, मतलब बीटीसी पैरामेडिकल मतलब जिनका खुल नहीं रहा है वे तो जाए ही जाए। इसके अलावा फ्रेंड अगर आप लोग जो है अदर कोर्स भी कर रहे हैं ना तो भी मैं आप लोग से कहूंगा कि आप लोग जो है मतलब सीएम हेल्पलाइन नंबर, ठीक है ना, दस छिहत्तर पे अपना कंप्लेन दर्ज कराइए। और इसके बाद हो सके तो आप लोग जो है अपने यहाँ पे समाज कल्याण ऑफिस भी जाइए और उनसे मांग कीजिए कि हम भी तो कैंडिडेट हैं, हम भी तो स्टूडेंट हैं, हम भी तो गरीबी रेखा से नीचे बिलोंग करते हैं, हमको भी तो मौका मिलना चाहिए अपने फॉर्म में सुधार करने का। तो आप लोग जो है अगर एकजुट होकर एक तर मतलब एक काम करेंगे तो होपफुली हो सकता है कि आपके लिए भी यहाँ पे करेक्शन विंडो ओपन कर दिया जाए, ठीक है।
अब फ्रेंड बहुत सारे कैंडिडेट जो है यहाँ पे बीटीसी और पैरामेडिकल कोर्स के कैंडिडेट हैं जो यहाँ पे कमेंट कर रहे थे कि सर हमारा फॉर्म तो यहाँ पे लॉगिन हो गया था, ठीक है ना, मतलब करेक्शन करने के लिए हमारा फॉर्म लॉगिन हो गया था, बट ऑटोमेटिक हमारा फॉर्म जो है सबमिट हो गया, हम वहाँ पे कुछ फिल ही नहीं किए, ऑटोमेटिक सबमिट हो गया। अब हमारा फॉर्म फिर से यहाँ पे गलत हो गया, हमको क्या करने की आवश्यकता है। तो फ्रेंड जैसा कि आप लोग को पता है करेक्शन विंडो जो है यहाँ पे पंद्रह जुलाई से ओपन होना था, बट पंद्रह जुलाई को करेक्शन विंडो ओपन नहीं हुआ। करेक्शन विंडो जो है यहाँ पे सोलह जुलाई को ओपन हुआ, बट सोलह जुलाई को बहुत ज्यादा यहाँ पे इशू देखने को मिला था सर्वर में, ठीक है ना, मतलब कभी-कभी पोर्टल ही ओपन नहीं हो रहा था, ओपन हो रहा था तो बहुत सारे छात्रों का फॉर्म ऑटोमेटिकली यहाँ पे सबमिट हो जा रहा था। तो फ्रेंड मैं अभी जिन भी कैंडिडेट का भी यहाँ पे लॉगिन हो जा रहा है, ठीक है ना, मतलब जिनमें यहाँ पे करेक्शन करने को ऑप्शन आ रहा है, मैं उन सभी छात्रों से यही कहूंगा अभी आप हड़बड़ी मत कीजिए, ठीक है ना। अभी आप सभी छात्रों के लिए यहाँ पे चौबीस यहाँ पे जुलाई तक का मौका है, तो आप जो है यहाँ पे बीस जुलाई को, ठीक है ना, बीस जुलाई को अपने फॉर्म को यहाँ पे करेक्शन करके फाइनल सबमिट कीजिएगा, ठीक है ना, तो हो जाएगा। अभी यहाँ पे कुछ सर्वर में इशू आ रहा है, अभी साइट मेंटेनेंस में ही चल रही है, ठीक है ना। अब होपफुली हो सकता है कि जो अदर बीटीसी वाले फिर पैरामेडिकल कोर्स वाले कैंडिडेट है जिनका यहाँ पे लॉगिन नहीं हो रहा, हो सकता है इसको फिक्स कर दिया जाए, ठीक है ना। बट मैं तो यही कहूंगा कि जिनका अभी यहाँ पे बीटीसी या पैरामेडिकल कोर्स वाले जिनका यहाँ पे लॉगिन नहीं आ रहा है, इनवैलिड रजिस्ट्रेशन नंबर शो कर रहा है, वे सभी छात्र जो है समाज कल्याण ऑफिस जाए। बाकी जिनका ऑटोमेटिकली भी सबमिट हो गया था, ठीक है ना, ऑटोमेटिक फॉर्म सबमिट हो गया था, उनको भी समाज कल्याण ऑफिस जाके एक कंप्लेन वहां पे दर्ज करना, कंप्लेन वहां पे देना है, ठीक है। अब फ्रेंड बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कमेंट कर रहे हैं क्या सर यहाँ पे सेकेंड इंस्टॉलमेंट का पैसा जो है एससी और एसटी वाले छात्रों के लिए डिस्ट्रीब्यूट होना हो मतलब आ, किया जा रहा है। तो फ्रेंड बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो ये भी कमेंट कर रहे हैं कि सर बहुत सारे छात्रों का पैसा जो है यहाँ पे सोलह जुलाई को उनके अकाउंट में यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, तो क्या सोलह जुलाई का पैसा जो है यहाँ पे सेकेंड इंस्टॉलमेंट का पैसा था? बहुत सारे कैंडिडेट जो है ये भी अवधारणा यानी कि ये भी भ्रम फैला रहे हैं कि सोलह जुलाई से बहुत सारे छात्रों का सेकेंड इंस्टॉलमेंट का पैसा डिस्ट्रीब्यूट होना स्टार्ट हो चुका है। तो सवाल ये उठता है क्या यहाँ पे सेकंड इंस्टॉलमेंट का पैसा डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है? देखिए सेकंड इंस्टॉलमेंट का पैसा अभी डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो रहा है, और जो यहाँ पे 16 जुलाई को पैसा यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया गया था ये भी यहाँ पे सेकंड इंस्टॉलमेंट का पैसा नहीं है। तो किसी भी कैंडिडेट को अभी परेशान होने की आवश्यकता नहीं। सेकंड इंस्टॉलमेंट का पैसा यहाँ पे ना तो बारह, ठीक है ना, ना तो बारह जून मतलब बारह जून वाले छात्रों का आया है, ना तो यहाँ पे अट्ठाईस जून में जिनका फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आया उसका है। मतलब मान के चलिए यहाँ पे मई, ठीक है ना, मई जून, ओके, मई जून और जुलाई में जिनका यहाँ पे फर्स्ट इंस्टॉलमेंट का पैसा मतलब पैसा डिस्ट्रीब्यूट किया गया था, उन सभी छात्रों का सेकंड इंस्टॉलमेंट का पैसा अभी डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया गया है, ना तो किसी का पैसा आ रहा है, ठीक है ना। अब सवाल ये उठता है कि सोलह जुलाई को किन छात्रों का पैसा डिस्ट्रीब्यूट किया गया था। देखिए सोलह जुलाई को जो है यहाँ पे फर्स्ट इंस्टॉलमेंट का पैसा डिस्ट्रीब्यूट किया गया था, मैं उसको भी आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग जो है अमाउंट दे सकते हैं बयालीस सौ अस्सी रुपए। रिक्वेस्टेड डेट जो है यहाँ पे दो जुलाई 2024 है।
वैलिडेशन स्टेटस भी यहाँ पे दो मतलब दो जुलाई 2024 है, यानी कि जो बयालीस सौ अस्सी रुपए का अमाउंट है इसके लिए रिक्वेस्ट किया गया था 2 जुलाई को और इनका जो पैसा है वैलिड पाया गया था। यानी कि आप लोग देख सकते हैं कि 2 जुलाई से पैसा जो है पीएफएमएस पे शो होना स्टार्ट हो चुका था और मैंने इसके बारे में आपको पहले ही बता दिया था, ठीक है ना। और मैं यहाँ पे स्क्रॉल मतलब यहाँ पे जूम करता हूँ और जूम करके आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे आप लोग जो है देख पा रहे होंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है कि पेमेंट सक्सेस, ठीक है ना। पेमेंट सक्सेस, जिन भी छात्रों का पैसा जो है 2 जुलाई 2024 को पीएफएमएस पे शो होना स्टार्ट हो गया था, उनका पैसा जो है 16 जुलाई 2024 को उनके अकाउंट में सक्सेसफुली ट्रांसफर कर दिया गया, ठीक है ना। और ये जो पैसा यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, अकाउंट में आया है, ये फर्स्ट इंस्टॉलमेंट का पैसा है। जब 2 जुलाई को यहाँ पे पैसा शो होना स्टार्ट हुआ तब भी मैंने आप लोगों से बताया था कि ये जो पैसा है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट का पैसा है, ठीक है ना। तो आप लोग ज्यादा भ्रमित मत होइए, किसी की बातों में मत आइए, अफवाह पे ध्यान मत दीजिए, आप इस चैनल पे बने रहिए। जो भी यहाँ पे ऑथेंटिक न्यूज रहेगी, सही सटीक जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा, ठीक है ना। अभी यहाँ पे सेकंड इंस्टॉलमेंट का पैसा किसी का नहीं आया है, जब यहाँ पे आएगा आपको बता दिया जाएगा। अगर सेकंड इंस्टॉलमेंट का पैसा नहीं आता है तो उसके लिए आपको क्या करने की आवश्यकता है उसके बारे में भी आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन वीडियो में मिल जाएगा, ठीक है ना। तो फ्रेंड कैसी लगी वीडियो कमेंट करके बताएगा। इसके अलावा कुछ डाउट हो, कुछ प्रॉब्लम हो, कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and keep watching.